पुराने पड़े दुपट्टों को नए तरीके से इस्तेमाल करें। हमने net का दुपट्टा लिया है, इसकी लेस को हम सिलाई खोल के या कट करके इस तरह से निकाल लेंगे। अब इस लेस के लिए हमें थोड़ा सा कॉटन के पट्टी, कॉटन का कपड़ा लगेगा जिसमें हम कैनवास लगाएंगे गले की पट्टी बनाने के लिए और साथ ही साथ स्लीव्स की पट्टी बनाने के लिए। इसमें हम कैनवास लगा लेंगे, सेम मेजरमेंट में लेंगे। अब हमें इस तरह से फोल्ड करके पिन से फंसा लेना है ताकि हमें सीधी सीधी सिलाई एक बार में ही लगानी पड़े, हमें बार बार सिलाई लगाने की ज़रूरत न पड़े। इसी तरह से हम तीनों पट्टियों को फिनिशिंग कर लेंगे। अब इसके अपोजिट साइड में हम लेस को लेकर हाफ इंच के गैप में एक कॉर्नर पे सिलाई लगाएंगे। उसके बाद उसी तरह से हम उसके सिंगल स्ट्रेट लाइन वाले एरिया में सिलाई लगा देंगे। इसी तरह से हम तीनों पट्टियों को फिनिशिंग कर देंगे। ये देखिए हमारी सिलाई लग गई है। हमें तीनों पट्टियों को इसी तरह से फिनिशिंग करना है। नेक की पट्टी हमेशा बड़ी होगी। net के दुपट्टे को हम दो बराबर के हिस्सों में कट कर देंगे और उसके दोनों साइड्स में हमें गैदरिंग डालनी है। गैदरिंग से उसमें लुक अच्छा आएगा। इस तरह से दोनों तरफ गैदरिंग हमारी लग चुकी है। अब उसके बाद हम एक स्लीव्स वाली पट्टी लेंगे जिसका हाफ एरिया हमने अनफिनिश्ड कर रखा है। उसमें एक तरफ का गैदरिंग का पोर्शन हम अंदर की तरफ डालेंगे और पूरा स्ट्रेट सिलाई कर देंगे। देखिए इस तरह से। एंड कॉर्नर्स को हमें एक जो रिमेनिंग कॉर्नर छोड़ा था हमने उसे इस तरह से हमें फिनिश करना है। बस सारा गैदरिंग अंदर डाल दीजिए, इस तरह से उसमें सिलाई आप लगा लीजिए। ये हमारा कफ राउंड तैयार हो गया इस तरह से। सेम हमें दूसरा भी रेडी करना है और नेक का फिनिशिंग हम अभी आपको फिर से बताएंगे। दोनों स्लीव्स को इसी तरह से फिनिश करिए। ये देखिए हमारा राउंड ऐसे तरह से कफ का बन जाएगा। यहाँ पे आप टच बटन कुछ भी लगा सकते हैं। अब हम नेक की पट्टी लेंगे। एक कॉर्नर्स पे हमें वन एंड हाफ इंच का गैप छोड़ना है और जहाँ पे हमने निशान लगाया सेम उसके सेंटर में ऑपोजिट साइड में निशान लगाना। ये हमारा नेक का सेंटर होगा। उस सेंटर लाइन के दोनों एक एक इंच के गैप में दोनों साइड हमें निशान लगाना है। Then corner से हमें एक इंच छोड़कर फिर निशान लगाना है और एक साइड हमारा ऑलरेडी निशान था। एंड इस तरह से साइड वाले सेंटर से मिडल वाले सेंटर में निशान लगेगा और दोनों साइड निशान लग जाएगा। अब in the same way one inch का गैप छोड़ के हम जो रिमेनिंग गैदरिंग का पोर्शन है उसे यहाँ पर लगाएंगे नेक की पट्टी पे। इस तरह से हम उसे फिनिश कर लेंगे। एंड ये नेक के सेंटर में हमने ये ब्लू पिन दिख रही है, उससे वन इंच का गैप छोड़ा था, वहाँ पे वो गैदरिंग आपकी फिनिश हो, फिनिशिंग हो जानी चाहिए, उससे आगे वो नहीं आनी चाहिए। Just it means neck centre में टू इंच का गैप आया हुआ है।
उसके बाद टू इंच के गैप के अगेन सेकंड गैदरिंग उसमें हम लगाएँगे और सेम तरीके से उसे फिनिश कर देंगे। जहाँ पे भी हमारा गैदरिंग का पोर्शन ख़त्म हो रहा है, हमें वहाँ पे डबल लॉक स्टिच करना है ताकि कभी थ्रेड खुले तो हमारी गैदरिंग बाहर ना निकल पाए। एंड कॉर्नर्स को हमें जिस तरह से हमने स्लीव आस्तीन फिनिशिंग करी थी, सेम फिनिशिंग कर देना है। इस तरह से आपका वो पैटर्न बन के रेडी हो जाएगा। पीछे आप डोरी डाल सकते हैं या हुक भी लगा सकते हैं। एंड स्लीव्स में भी नीचे की तरफ आप डोरी या स्लीव डोर डोरी या हुक लगा सकते हैं। ये देखिए आपका का रेगलॉन स्लीव्स रेडी है वेस्ट दुपट्टे से।